पोलेंड से गाड़ी से दस घंटे के यात्रा करके प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कियूग पहुँचे यूक्रेन की राजधानी आप सबको पता है कि यूक्रेन और रसिया में युद्ध चल रहा है और उस युद्ध को करीब धाई साल हो गए है ऐसे में भारत का कोई पहला प्रधान मंत्री है वैसे भी जो यूक्रेन पहुचा है प्रधान मंत्री दो दिन की यात्रा पर पोलेंड गए थे और उसके बाद फिर कियूग पहुचे है यूक्रेन और यूक्रेन वो दस घंटे का रास्ता तै करके गाडियों से कीव पहुंचे हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि रूस ने कहा है सुत्रों के हवाले से जो ख़बर मिली है कि रूस जब तक प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यूक्रेन में रहेंगे तब तक रूस कोई हमला नहीं करेगा ये सुत्रों ने कहा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की वज़ा से ये सीज़ फायर इतने वक्त के लिए लागू हुआ है रूस की और से अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अभी कुछ दिन पहले रूस गए थे और रूस के जो प्रेजडेंट हैं उनके साथ वहां मिले पुतिन के साथ तो तमाम दुनिया भर के जो खास करके पश्मी देश थे उनमें एक नाराजगी थी और जैलेंसकी ने भी कहा था कि यूकरेन के प्रेजडेंट से मुलाकात की और वहां पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का सभी ने स्वागत किया लेकिन दोस्तों ये जो भारत का अपना एजेंडा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने क्यूब में प्रेजडेंट जैलेंसकी से मिलते हुए साफ क प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने सुकरवार को कीम में यूकरेन के राष्टपती ब्लौदमिर जलेंस्की से मुलाकात की जलेंस्की से बाच्चीत के दौरान पी एम मोदी ने कहा कि युद्ध में भारत का रुख कभी भी नीट्रल नहीं था बलकि वह हमेशा से सांती का पक अस्या का समाधान नहीं और शेत्र इस्थिर्था सुनिश्चित करने के लिए बाच्चीत और कूट नीती है एक मात रास्ता है पीम ने कहा कि भारत शांती इस्थापित करने के प्रियास में सक्रिय भूमी का निभाता रहेगा अब ऐसे में जब प्रदान मंतरी वहां गए हैं तो प्रदान मंतरी नहीं कहा कि ये दिन भारत के लिए और यूकरेन के लिए एतिहासी करहा और वहां कई सारे समझोतों पर हस्ताक्षर हुए दोनों देश मानविये मदद कृशी चिकिसा और सांस्कृतिक शेत्र में आपसी सहयोग बढ़ाते रहेंगे लेकिन प्रदा प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी का ये बात साबित कर रहा है कि दोनों को परख रहे हैं कि कौन कितना समझोता कर सकता है इसलिए भारत अभी किसी समझोते की बात नहीं कर रहा है किसी मद्यस्ता की बात नहीं कर रहा है लेकिन प्रदान मंतरी दोनों राष्टा द्यक्षों को परक